हेलो फ्रेंड्स, मैं ईशान हुसैन। आज मैं बात करने जा रहा हूँ Anxiety के बारे में। मेडिकल लैंग्वेज में इसे Anxiety न्यूरोसिस भी बोलते हैं। आज हम जानेंगे इसके बारे में, ये क्या होती है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं, क्या सावधानी रखनी चाहिए और इसका क्या इलाज होता है, ये सब मैं बताऊंगा अपने इस वीडियो में, तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखें। दोस्तों बात करते हैं ये Anxiety होती क्या है। जिन लोगों को हमेशा डर रहता है, घबराहट रहती है, बेचैनी रहती है, ऐसे लोगों को Anxiety हो जाती है। दोस्तों Anxiety कोई बीमारी नहीं है, ये कोई डिजीज़ नहीं है, ये बस एक सिम्टम होता है। किसी न किसी वजह से ये सिम्टम लोगों को रहने लगता है, ये लक्षण मात्र है। लेकिन कभी-कभी अगर ये ज़्यादा हो जाता है, लोग इससे आगे नहीं निकल पा रहे हैं, तो फिर इन लोगों को ये बीमारी का भी रूप ले लेती है, यानी कि ये एक डिजीज़ भी हो सकती है। जैसा कि मैंने बताया, Anxiety में लोग हमेशा चिंतित रहते हैं, परेशान रहते हैं, उनको डर रहता है किसी ना चीज़ का। ऐसी चीज़ों से भी वो डरने लगते हैं जो लाइफ में होने ही वाली नहीं है। जैसे ऑफिस में अपने बैठे हैं या घर में बैठे हैं या काम कर रहे हैं, उनका दिमाग हमेशा बार-बार वही सोचता रहता है कि क्या होगा, अब क्या होगा, हमेशा चिंतित ही रहते हैं, उनको कोई सोल्यूशन नहीं नज़र आता है किसी ना किसी चीज़ को लेके। लोगों को Anxiety हो जाती है, वो हमेशा घबराहट में रहते हैं, हमेशा चिंतित रहते हैं, बेचैन रहते हैं, उनको नींद नहीं आती है, हमेशा किसी ना किसी चीज़ को लेके परेशान रहते हैं। वो ऐसी घटना को लेकर भी परेशान रहते हैं जो लाइफ में कभी होने ही वाली नहीं है, या फिर बचपन में कुछ हुआ था या पास्ट में कुछ हुआ था, उसको लेके परेशान करते हैं और वो अपना फ्यूचर और प्रेजेंट दोनों ख़राब कर लेते हैं। तो ऐसे लोगों को मेंटली स्ट्रांग होना पड़ेगा, मजबूत होना पड़ेगा। अगर वो ज़्यादा परेशान रहते हैं, इन सब चीज़ों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, तो उनको अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए, साइकेट्रिस्ट को दिखाना चाहिए कि उनको क्या प्रॉब्लम है, पूरी डिटेल में उसे बताएं क्या दिक्कत है क्या नहीं होती है, तो आपको काफ़ी हद तक रिलीफ मिलेगा। दोस्तों ऐसे लोग जिनको Anxiety होती है वो इतना स्ट्रेस में आ जाते हैं कि उनको मेंटली डिसऑर्डर भी होने लगता है, जैसे साइजोफ्रेनिया वगैरह और भी चीज़ें होने लगती हैं जो कि मेंटली डिसऑर्डर होता है। आपको इन सब चीज़ों को हल्के में नहीं लेना चाहिए अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगी है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कॉजेज़ के बारे में, क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से लोगों को Anxiety हो जाती है। हेरिडिटी यानी कि आनुवांशिकता। जिन लोगों को Anxiety की शिकायत रहती है, हो सकता है उनके फादर में भी यही समस्या रही हो, उनके ग्रैंडफादर में भी ये प्रॉब्लम रही हो और उनके फैमिली में कोई भी मेंबर ऐसा हो जो इस प्रॉब्लम को फेस कर चुका हो, तो ज़्यादा चांस रहते हैं जो उनके आने वाली पीढ़ी है उसमें भी किसी न किसी को ये Anxiety की शिकायत हो सकती है। तो किसी किसी को बचपन में उनको मेंटली इतना टॉर्चर किया जाता है कि वो ज़िंदगी भर पूरी लाइफ उससे बाहर नहीं निकल पाते हैं और वो हमेशा Anxiety में रहने लगते हैं, बेचैनी में रहने लगते हैं और हमेशा उनको डर जैसा महसूस होता है। वो हमेशा यही सोचा करते हैं जैसा उनके साथ बचपन में हुआ है कहीं लाइफ में आगे तो नहीं होगा। दोस्तों कुछ लोगों को घर में प्यार नहीं मिलता है, उनको माँ बाप का भरपूर प्यार नहीं मिलता है, भाई बहन से प्यार नहीं मिलता है, जिसकी वजह से वो हमेशा अपने आप को ऐसा महसूस करते हैं कि उनकी कोई जगह नहीं है इस दुनिया में, यहाँ तक कि वो लोग सुसाइड भी अटेम्प्ट करने लगते हैं, जो कि ये बिल्कुल गलत है। उनको बहुत ज़रूरत होती है मेंटली सपोर्ट करने की। तो दोस्तों, ये भी एक कारण होता है जिन लोगों को भरपूर प्यार नहीं मिलता है घर से या फिर भाई बहन से या रिश्तेदारों से, किसी से भी अगर उनको प्यार नहीं मिलता है तो अपने आप को ऐसा महसूस, डरा हुआ महसूस करने लगते हैं, जिसकी वजह से वो इस बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं, उनको भी Anxiety हो सकती है। दोस्तों, जिन लोगों को Anxiety हो जाती है वो लोग अपने आप को असुरक्षित महसूस करने लगते हैं, वो अपने आप को सेफ नहीं महसूस करते हैं। कहीं भी रह रहे हों, कहीं भी जा रहे हों, ट्रेवलिंग कर रहे हों, कुछ भी कर रहे हों, वो अपने आप को मैं सेफ नहीं महसूस करते हैं, हमेशा डरे से रहते हैं। किसी भी काम को लेकर या फिर अपनी लाइफ को लेकर हमेशा चिंतित रहते हैं, परेशान रहते हैं, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं आता अपनी लाइफ में या किसी भी काम में। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी लव लाइफ में फेल हो जाते हैं और वो उससे कभी आगे नहीं बढ़ पाते हैं, उससे नहीं निकल पाते हैं, तो ऐसे लोग भी Anxiety में रहने लगते हैं। दोस्तों, घरेलू झगड़े, जिनके घर में झगड़े हुआ करते हैं या फिर उनका घर का माहौल जो है वो ठीक नहीं है, पड़ोस में कुछ हुआ करता है जिसकी वजह से उन पे उनको प्रॉब्लम होने लगती है, वो इस चीज़ को फेस नहीं कर पाते हैं और वो Anxiety में, डर में रहने लगते हैं। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है, कुछ लोग होते हैं उनके ज़्यादा जो ख़ास होते हैं, रिलेटिव होते हैं, उनकी डेथ हो जाती है, जिसको लेकर वो हमें परेशान रहने लगते हैं और उन ऐसे लोगों को भी Anxiety सताने लगती है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके symptoms के बारे में, लक्षण के बारे में, जिनको आप देखकर ये पता लगा सकते हैं कि किसको Anxiety है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, जिन लोगों को Anxiety रहती है वो हमेशा चिंताग्रस्त रहते हैं, हमेशा परेशान रहते हैं, घबराहट, बेचैनी, नींद ना आना, ये सब रहता है उनको। ये एक उनका लक्षण ही होता है। वो हमेशा स्ट्रेस में रहने लगते हैं, हमेशा निराश रहते हैं, किसी भी चीज़ को लेकर वो खुश नहीं होते, अपनी लाइफ को लेकर, अपने काम को लेकर, अपने पार्टनर को लेकर, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेकर वो हमेशा चिंतित रहते हैं। तो ऐसे लोगों को भी Anxiety देखने को मिली है। दोस्तों, ऐसे लोग किसी एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पाते हैं, उनको अगर कोई काम दिया जाए तो उस पर फोकस नहीं कर पाएंगे, उन्हें हमेशा बेचैनी रहती है, घबराहट रहती है कि वो काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, कॉन्फिडेंस की कमी हो जाती है। दोस्तों, जिनको Anxiety होती है वो कभी-कभी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं, तो कभी-कभी वो बिल्कुल शांत हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं। दोस्तों, जिनको Anxiety होती है उन लोगों को सुइसाइडल थॉट्स भी आने लगते हैं, उन्हें बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं रहता है अपनी लाइफ में किसी ना किसी चीज़ को लेकर, वो सुसाइड अटेम्प्ट भी करने लगते हैं। तो दोस्तों, ये भी देखा गया है जिन लोगों को Anxiety होती है उनके हाथ पैर कांपने लगते हैं, थोड़ी सी भी कोई बात सुनकर या फिर कोई घटना देखकर, कोई इंसिडेंट देखकर उनमें कपकपी जैसी होने लगती है उनकी बॉडी में। दोस्तों, ऐसे लोगों का जो ब्लड प्रेशर होता है, बीपी होता है, वो हाई रहने लगता है, उनको पसीना आने लगता है, उनके माथे पर हमेशा पसीना दिखता है, हमेशा परेशान जैसे नज़र आने लगते हैं। और दोस्तों, उनकी जो heart बीट होती है, दिल की धड़कन होती है, वो भी इंक्रीज़ हो जाती है, वो भी बढ़ जाती है। दोस्तों, और भी चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कि नींद ना आना, उदास रहना, परेशान रहना, सांस का तेज़ चलना, सांस फूलना और भी चीज़ें जैसे कि कन्फ्यूज़न रहना, भूख ना लगना। दोस्तों, कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं किसी बीमारी को लेकर इतना परेशान हो जाते हैं कि उन्हें लगता है कि ये बहुत बड़ी बीमारी हो गई, अब ठीक नहीं हो पाएंगे, तो ऐसे लोगों को भी Anxiety हो सकती है। दोस्तों, अब बात करते हैं जिन लोगों को Anxiety की शिकायत रहती है, ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो सबसे पहली बात, ऐसे लोगों को मोटिवेट करना चाहिए टाइम टाइम पे, उन्हें अकेले नहीं रहने देना चाहिए, उनको सेमिनार वगैरह अटेंड करने चाहिए, उनको मिलना जुलना चाहिए, दोस्तों से मिलना चाहिए, रिश्तेदारों से मिलना चाहिए और घर में रहना चाहिए, जिससे कि लोगों का प्यार उनको मिल सके। और ऐसे लोगों का कॉन्फिडेंस जो लेवल होता है उसको बढ़ाना चाहिए, कॉन्फिडेंस भी इंक्रीज़ करना चाहिए। अगर पेशेंट को रिलीफ नहीं मिल रहा है, उसकी समस्या बढ़ती जा रही है, वो इन सब चीज़ों से बाहर नहीं निकल पा रहा है, तो उसको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और कंसल्ट करना चाहिए। डॉक्टर कुछ मेडिसिन वगैरह देंगे जिससे पेशेंट को काफ़ी हद तक रिलीफ मिलेगा। दोस्तों, जिन लोगों को इंसोम्निया की शिकायत है, जिनको नींद नहीं आती है, बेचैनी रहती, घबराहट रहती है, रात में पसीना आता है, परेशान रहते हैं, डर जैसा उनको महसूस होता है, तो ऐसे लोगों को सिडेटिव्स वगैरह दिए जाते हैं। सिडेटिव्स यानी ऐसी दवाएं जिससे कि उनको नींद आए। दोस्तों, अगर कोई पेशेंट है, कई दिनों से सो नहीं पाया है, उसको परेशानी बढ़ती ही जा रही है, तो ऐसे पेशेंट को two M L diazepam injection I M देना चाहिए। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में, क्या इलाज इसका हो सकता है। मेडिसिन जैसे क्लोरडाइजेपॉक्साइड 10 टू 20 एम जी दिन में 3 बार दी जा सकती है। दोस्तों, अगर न्यूरोलेप्टिक्स मेडिसिन की बात करें तो इसमें क्लोरप्रोमाजिन 25 एम जी की होती है, ये भी दिन में 3 बार तक दी जा सकती है। तो और मेडिसिन्स होती हैं जैसे कि अल्प्राक्स, इसमें अल्प्राजोलाम होता है। दोस्तों, इसके जो डोज होते हैं ये 3 डोज में आती है, point twenty five M G, zero point five M G और 1 एम जी। ये भी दिन में 3 बार तक दी जा सकती है, या फिर डॉक्टर डिसाइड करते हैं पेशेंट की कंडीशन को देखकर ही उसको डोज दिया जाता है। दोस्तों, और मेडिसिन जैसे कि काम्पोज आती है, ये भी दिन में 3 बार दी जा सकती है। तो दोस्तों, अपने आप इसका ट्रीटमेंट बिल्कुल ना करें। अगर आपको ऐसी कोई समस्या आ रही है, Anxiety से आप परेशान हैं, तो आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए और कंसल्ट करना चाहिए। वो आपको बेहतर ट्रीटमेंट देंगे और आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, जिससे कि ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहें।